क्या होता है plinth area, कैसे मेजरमेंट किया जाता है plinth area का, किस एरिया को हम आपका इंक्लूड करेंगे plinth area के अंदर और किस एरिया को एक्सक्लूड करेंगे, जानेंगे आज की वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome to Solitude Education. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। फर्स्ट हम लोग बात करेंगे आपका कि what is plinth area, कि मेरा आपका जो plinth area है वो क्या होता है। So the total area of the building including interior and exterior wall measured at the floor level of the basement और any storey is defined as the plinth area. वो टोटल एरिया बिल्डिंग का जो हम आपका फ्लोर लेवल पे मेजरमेंट करते हैं उसी को बोलते हैं आपका क्या, plinth area. ये आपका कोई भी, ये आपका अगर कोई भी बिल्डिंग का प्लान है, ये आपका बिल्डिंग का प्लान है, इसकी कोई आपकी लेंथ होगी, इसकी कोई आपकी विड्थ होगी, तो जो आपका एरिया होगा फ्लोर लेवल पे लेंथ इनटू विड्थ, ठीक है, यही आपका क्या होता है आपका plinth area. जो भी हम आपका फ्लोर लेवल पे मेजरमेंट करते हैं वही होता है आपका क्या, आपका plinth area. अब इसके अंदर आप, आपके अलग अलग पार्टीशंस होते हैं, वॉल्स होती है, कहीं पे आपकी शाफ्ट रहेगी, कहीं पे आपकी बालकनी होगी, कहीं पे आपका जो है स्टेयर केस बना होगा। तो ये सारी बातें हम आपका नेक्स्ट डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से आइटम हम लोग जो है आपका plinth area के अंदर आपका इंक्लूड करेंगे और किस आइटम को आपका, आपका एक्सक्लूड करेंगे। तो plinth area मेरा क्या होता है कि टोटल एरिया जो बिल्डिंग का मेजरमेंट करते हैं फ्लोर एरिया पे, total area of the building including interior and exterior wall measured at the floor level, वो आपका क्या होता है plinth area. नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट मेरा टॉपिक क्या है कि what is include in plinth area. जो मेरा आपका plinth area होता है उसके अंदर किस आइटम को हम आपका इंक्लूड कर सकते हैं। तो फर्स्ट है मेरा आपका वॉल एरिया। जितनी भी मेरी आपकी, चाहे वो मेरी आपकी इंटरनल वॉल हो, चाहे वो मेरी आपकी एक्सटर्नल वॉल्स हो, सभी को हम आपका इंक्लूड करेंगे किसके अंदर, आपका plinth area के अंदर। तो ये आपका अगर ये आपका बिल्डिंग का प्लान है, इसके अंदर आपके जितने भी पार्टीशंस हैं, ठीक है, जितने भी इसके अंदर आपके आपके पार्टीशंस हैं, चाहे वो ये आपकी कौन सी वॉल्स हैं, ये आपकी एक्सटर्नल वॉल्स हैं, क्लियर, ये सभी आपकी क्या है, ये सभी आपकी जो है यहाँ पे एक्सटर्नल वॉल्स हैं, और ये आपकी, ये आपकी एक्सटर्नल वॉल्स हैं, और ये आपकी कौन सी वॉल्स हैं, ये सभी आपकी जो है यहाँ पे इंटरनल वॉल्स हैं। ये सभी जो है आपकी क्या है यहाँ पे, ये सभी आपकी जो है इंटरनल वॉल्स हैं। तो चाहे आपकी जितनी भी इंटरनल वॉल्स हो या फिर आपकी एक्सटर्नल वॉल्स हो, सभी वॉल्स को हम लोग क्या करेंगे आपका plinth area के अंदर इंक्लूड करेंगे। इस प्लान के अंदर भी आप देख सकते हो, ये जो आपकी यहाँ पे वॉल्स है ये आपकी एक्सटर्नल वॉल्स है। इसके अंदर अगर हम इंटरनल वॉल्स भी अगर ड्रॉ करेंगे तो वो भी आपका किसके अंदर इंक्लूड होगा, आपका plinth area के अंदर। क्लियर। नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेरा आपका इंटरनल शाफ्ट। जब बिल्डिंग के अंदर हम लोग जो है आपका इंटरनल शाफ्ट प्रोवाइड कराते हैं तो वो भी आपका plinth area के अंदर इंक्लूड होती है, लेकिन उसकी कंडीशन क्या है आपकी कि उसका एरिया जो है आपका लेस देन होना चाहिए, कितना, टू स्क्वायर मीटर से लेस देन होना चाहिए। अगर उसका area less than two square metre है तो हम उसका आपका plinth area के अंदर उसको आपका इंक्लूड करेंगे, उसको हम क्या करेंगे आपका इंक्लूड करेंगे। ये आपको यहाँ पे एक बिल्डिंग का स्ट्रक्चर एलिवेशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो ये जो आपका यहाँ पे सीयर वॉल्स आपको दिख रही होंगी, ये आपका क्या है, ये है आपकी साफ्ट, ठीक है। साफ्ट कई पर्पज से हम लोग जो है बिल्डिंग के अंदर प्रोवाइड कराते हैं, आपका लिफ्ट के लिए भी हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, साथ ही साथ वेंटिलेशन के लिए भी हम लोग जो है आपका साफ्ट बिल्डिंग के अंदर प्रोवाइड कराते हैं, या फिर जो आपके प्लम्बिंग के सैनिटेशन के जो पाइप होते हैं उसके लिए भी हम लोग जो है आपका बिल्डिंग के अंदर क्या प्रोवाइड कराते हैं, साफ्ट प्रोवाइड कराते हैं। तो उसका एरिया अगर आपका लेस देन टू स्क्वायर मीटर है तो हम वो आपका इंक्लूड करेंगे किसके अंदर, आपका plinth area के अंदर। क्लियर। चलिए नेक्स्ट आपका जो है थर्ड केस है आपका कि कौन सा है, हम लोग आपका जो आपके स्टेयर केस होते हैं बिल्डिंग के, जो भी आपके इंटरनल स्टेयर केस होते हैं, याद रखना internal staircase. So staircase जो बिल्डिंग के अंदर आपके स्टेयर केस होता है वो भी आपका इंक्लूड किया जाता है किसके अंदर, आपका plinth area के अंदर। ये आपकी बिल्डिंग है, इसके अंदर आपके चाहे जितने भी स्टेयर केस हो, एक स्टेयर केस अगर आपका यहाँ पे है, ठीक है, और एक स्टेयर केस आपका यहाँ पे है, तो ये भी आपका जो है यहाँ पे क्या किया जाएगा, इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। इंटरनल स्टेयर केस जितनी भी आपकी बिल्डिंग के अंदर है वो सभी आपके जो है plinth area के अंदर आपका इंक्लूड किया जाएगा। नेक्स्ट आपका है मशीन रूम, ठीक है। इमेज में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि ये आपका यहाँ पे मशीन रूम है। मशीन रूम हम किसके लिए प्रोवाइड कराते हैं, आपका यहाँ पे देखो ये आपकी साफ्ट है, किसकी साफ्ट है, आपकी लिफ्ट की साफ्ट है, ठीक है। तो लिफ्ट को ऑपरेट करने के लिए आपका सबसे जो टेरिस फ्लोर, उसका जो टॉप फ्लोर होता है, वहां पे एक मशीन रूम बनाया जाता है, ठीक है, जहां से वो लिफ्ट को हम लोग ऑपरेट करते हैं, उसकी मोटर लगी होती है, उसका कंट्रोल पैनल लगा होता है वहां पे। तो उसको ऑपरेट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वहां पे मशीन रूम प्रोवाइड कराते हैं। तो उस मशीन रूम का एरिया भी हम लोग जो है आपका plinth area के अंदर इंक्लूड करेंगे। क्लियर। चलिए इसके बाद नेक्स्ट है पोर्च, ठीक है। तो पोर्च, अगर पोर्च का एरिया अगर आपने आपकी बिल्डिंग के अंदर अगर पोर्च है तो उसका एरिया भी हम आपका क्या करेंगे, इंक्लूड करेंगे plinth area के अंदर। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा जो आपकी मेन बिल्डिंग है वो आपकी ये है, ठीक है, लेकिन आगे की तरफ कुछ पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पे ये दिख रहा होगा आपको इमेज के अंदर, ये जो पोर्शन है आगे की तरफ तीन या चार फीट के अप्रोक्सीमेट का ये स्पेस है, ठीक है। ये आपका क्या है, पोर्च का एरिया। तो ये एरिया भी हम आपका जो है plinth area के अंदर क्या करेंगे, इसको इंक्लूड करेंगे। क्लियर हुआ। चलिए इसके बाद आपका नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे। अब तक हमने ये तो जान लिया कि किस एरिया को हमें आपका, अब तक हमने ये तो जान लिया कि plinth area क्या होता है, उसको कैसे मेजर किया जाता है, साथ ही साथ हमने डिस्कस किया कि आपका कौन से वो आपके एरिया होते हैं जिनको हमें आपका plinth area के अंदर इंक्लूड करना होता है। लेकिन अब हम बात करेंगे कि किस एरिया को हमें आपका इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट फर्स्ट है मेरा आपका कैंटिलीवर पोर्च। अभी हम लोगों ने जो वीडियो के अंदर देखा, इससे पहले जो आपका देखा था उसके अंदर जो आपका पोर्च था वो कैंटिलीवर पोर्च नहीं था, ठीक है। तो आपका लेकिन ये जो आपको यहाँ पे इमेज में दिख रहा है ये आपका क्या है, यहाँ पे कैंटिलीवर पोर्च है, ठीक है। यहाँ पे देखो आपका कोई भी एंड पे सपोर्ट नहीं है, सिर्फ यहाँ पे आपकी ये सपोर्ट है। तो ये आपका क्या है, टोटली कैंटिलीवर पोर्च है। तो अगर आपकी बिल्डिंग के अंदर कैंटिलीवर पोर्च है तो उसको हम आपका जो है plinth area के अंदर इंक्लूड नहीं करेंगे, याद रखना है, ठीक है। इससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं, जो आपका ये वाला पोर्च था ये कैंटिलीवर पोर्च नहीं है, क्योंकि यहाँ पे देखो आपको उस पर सपोर्ट दी गई है, ये आपकी यहाँ पे देखो सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड की गई है, तो ये आपका कैंटिलीवर पोर्च नहीं है, तो इसलिए इसको हम लोगों ने आपका इंक्लूड किया है। लेकिन आपका जो ये वाला जो आपका यहाँ पे पोर्च है ये आपका टोटली कैंटिलीवर पोर्च है, तो कैंटिलीवर पोर्च को हमें आपका इंक्लूड नहीं करना है plinth area के अंदर। क्लियर हुआ? चलिए इसके बाद नेक्स्ट है आपका एक्सटर्नल स्टेयरकेस। अभी इससे पहले मैंने बताया था कि जितने भी आपकी बिल्डिंग के अंदर इंटरनल स्टेयरकेस होते हैं उन्हें हमें आपका इंक्लूड करना है plinth area के अंदर, लेकिन जो आपके एक्सटर्नल स्टेयरकेस होते हैं बिल्डिंग के अंदर वो आपको क्या करने हैं, एक्सक्लूड करने हैं जब आप plinth area का मेजरमेंट करते हो। यहाँ पे आपको बिल्डिंग के अंदर दिख रहा होगा इमेज में कि ये आपका यहाँ पे एक एक्सटर्नल स्टेयरकेस है। ये आपका टेम्परेरी स्टेयरकेस भी हो सकता है या फिर फायर के लिए भी हम इसको प्रोवाइड करा देते हैं। आपने ज्यादातर इस तरह के स्टेयरकेस कहाँ पे देखे होंगे, जब आप हॉलीवुड की मूवी देखते हो तो उसमें आपने देखा होगा कि हर एक बिल्डिंग के आपके बैक साइड पे कुछ एक्सटर्नल स्टेयरकेस दिए होते हैं, ठीक है ना। ये आपके जो है एक तरीके से सर्विस के लिए भी प्रोवाइड की जाते हैं या फिर फायरिंग, फायर फाइटिंग के लिए भी इनका यूज आपका होता है। तो ये आपके स्टेयरकेस होते हैं, इनको हमें आपका इंक्लूड नहीं करना है plinth area के मेजरमेंट में। लेकिन बिल्डिंग के अंदर जितने भी आपके इंटरनल स्टेयरकेस हैं, ठीक है, वो सभी आपको क्या करने हैं, इंक्लूड करने हैं plinth area. जब आप मेजरमेंट करोगे तो उस टाइम पे ये आपको जो इंटरनल स्टेयरकेस है वो आपको इंक्लूड करने हैं मेजरमेंट के टाइम पे, लेकिन एक्सटर्नल जितने भी हैं उन्हें आपका इंक्लूड नहीं करना है, याद रखना है, ठीक है। इंटरनल है तो इंक्लूड करोगे और एक्सटर्नल है तो एक्सक्लूड करोगे, ठीक है। चलिए इस, इसके बाद नेक्स्ट है आपका शाफ्ट का एरिया। अगर आपकी शाफ्ट का area greater than two square metre है तो आपको उसको भी इंक्लूड नहीं करना है। अभी हम लोगों ने देखा था इससे पहले कि जब मेरा आपका शाफ्ट का area less than two square metre था तो उसे हम आपका इंक्लूड कर रहे थे plinth area के अंदर, लेकिन जैसे ही मेरा आपका area greater than two square metre हुआ तो इस एरिया को हम आपका इंक्लूड नहीं करेंगे plinth area के अंदर। तो याद रखना जब आप मेजरमेंट कर रहे हो plinth area का, अगर कोई भी शाफ्ट है बिल्डिंग के अंदर उसका एरिया अगर आपका less than two metre square है तो आपको उसको डिडक्शन नहीं करना है। लेकिन अगर आपका एरिया जैसे ही टू स्क्वायर मीटर से ग्रेटर देन होता है तो आपको उसको डिडक्शन करना है अपने एरिया में से, ठीक है। क्लियर हुआ। इसके बाद नेक्स्ट है आपका plinth area rate as per CPWD. तो ये जो टॉपिक है आपका ये हम लोग जो है आपका पार्ट टू के अंदर डिस्कस करेंगे। सो ये जो आपका टॉपिक है इसको हम लोग जो है आपका पार्ट टू के अंदर डिस्कस करेंगे कि जो आपकी सीपीडब्ल्यूडी है, सीपीडब्ल्यूडी के अकॉर्डिंग आपके सीपीडब्ल्यूडी के अकॉर्डिंग आपके जो plinth area रेट है वो कैसे कैलकुलेट किए जाते हैं, कौन से आपके रेट है, क्या उनके अंदर इंक्लूड किया जाता है, क्या एक्सक्लूड किया जाता है, वो सब हम आपका जो है नेक्स्ट जो आज का पार्ट टू आएगा उसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो I hope आपको ये जो plinth area का कॉन्सेप्ट हम लोगों ने डिस्कस किया ये आपको अच्छा लगा होगा।
इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हो। साथ ही साथ आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो, वहां पे आपको पेड कोर्सेज के साथ साथ फ्री Study मटेरियल्स और काफी सारे फ्री कोर्सेज का भी एक्सेस वहां पे आपको मिल जाएगा। चैनल पे पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। मिलते हैं आपका नेक्स्ट वीडियो के मिलते हैं आपका नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.